हेलो गाइज, मैं हूं पप्पू और इस वीडियो में हम दस एग्जाम्पल लिए हैं जिससे आप गहराइयों से समझ सकते हैं। तो गाइज यहाँ पर पहला एग्जाम्पल ये रहा। सवाल है प्लस फाइव गुने प्लस फाइव। अब यहाँ पर एक एक चीज़ को ध्यान से सुनिए। आपके सामने पहला प्रश्न ये रहा, प्लस फाइव गुने प्लस फाइव। गाइज अब ध्यान दीजिए, प्लस प्लस गुना होगा तो आप पहले प्लस लिख दीजिए और पाँच और पाँच गुना होगा तो क्या हो जाएगा पच्चीस। तो गाइज इसे इस तरह से लिख दीजिए, आपका बन गया। अब ध्यान दीजिएगा, इसको हम हटा भी सकते हैं। जी हाँ साथियों, प्लस को लिखा नहीं जाता है, आप लिख भी सकते हैं और नहीं भी लिखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, प्लस लिखा नहीं जाता है। तो ये आपका इस तरह से हो गया, ठीक है। चलिए दूसरा एग्जाम्पल समझते हैं। यहाँ पर ध्यान दीजिए, प्लस फाइव है गुने minus फाइव। ध्यान दीजिए, अब प्लस और minus के जब गुना होगा तो क्या हो जाएगा minus, और पाँच और पाँच जैसे ही गुना होगा वो कितना हो जाएगा पच्चीस। अब इस तरह से आप बना सकते हैं। अब हाँ, अब इसे हटा नहीं सकते हैं गाइज, यहाँ पर रहना चाहिए, ठीक है। तो चलिए और एग्जाम्पल समझते हैं। गाइज यहाँ पर है minus फाइव गुने प्लस फाइव। अब minus वाला को प्लस में पहले नंबर गुना कीजिएगा तो ये हमारा minus हो जाता है, और पाँच और पाँच गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा पच्चीस। तो इस तरह से आपका बन गया। चलिए और एग्जाम्पल लेते हैं। यहाँ पर ध्यान दीजिए, minus फाइव गुने minus फाइव। गाइज minus यहाँ है और यहाँ भी minus है, तो minus minus क्या हो जाएगा प्लस, ठीक है। और गाइज पाँच गुने पाँच करेंगे तो कितना हो जाएगा पच्चीस। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए और आगे एग्जाम्पल समझते हैं। गाइज यहाँ पर ध्यान दीजिए, जोड़ घटाव में चिन्ह सबसे बड़ी संख्या का होगा। यहाँ पर ध्यान दीजिए, आपको ये समझ में अभी आ जाएगा। यहाँ पर सवाल है पांचवा, plus five plus plus six, इसको कैसे हल करना है तो ध्यान दीजिए, इसको सबसे पहले लिख लीजिए। तो यहाँ पर इस तरह से लिखिए और ये प्लस यहाँ पर लिखिए। तो गाइज ये प्लस आपको अभी नहीं लिखना है। अब ये प्लस और ये प्लस जब प्लस प्लस आपस में जुड़ेंगे तो आपका कितना हो जाएगा प्लस हो जाएगा। और ये जो छः है यहाँ पर लिख दीजिए। अब ये प्लस प्लस कितना होगा प्लस, और ये जो होगा यहाँ पर ध्यान दीजिए, plus plus कितना होगा, प्लस ही होगा, लेकिन इसे पहले जोड़िए, प्लस प्लस कितना होगा, प्लस, तो अब इसे जोड़िए तो छः पाँच कितना हो जाएगा, ग्यारह। अब ध्यान दीजिए, कह रहा है जोड़ घटाव में चिन्ह सबसे बड़ी संख्या का लगेगा, तो पाँच और छः में सबसे बड़ा कौन है, तो पाँच और छः में सबसे बड़ा छः है, और छः के आगे देखिए चिन्ह क्या है, प्लस का है, तो ये जो प्लस आपको दिख रहा है ये प्लस को यहाँ लिख देंगे। तो गाइज यहाँ पर ये प्लस हम लिख दिए, तो ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। अगर हाँ यहाँ पर प्लस भी नहीं लिखेंगे ना, यहाँ पर नहीं भी प्लस रहेगा तो ये आपका सही होगा, प्लस वैसे लिखा भी नहीं जाता है, ठीक है। आप लिखेंगे तभी बेटर, नहीं लिखेंगे तभी बेटर, ओके। तो चलिए एक और उदाहरण लेते हैं। तो हमारा छठा उदाहरण ये रहा, यहाँ पर है plus five plus minus six. अब इसको कैसे हल करना है ध्यान दीजिए, पहले इसको आप लिख लीजिए प्लस फाइव, प्लस और minus क्या होता है, minus, तो यहाँ पर minus हो जाएगा और ये छः यहाँ पर लिख दीजिए। गाइज प्लस और minus minus, ओके। तो छः में से पाँच के कितना बच जाएगा गाइज, एक। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि पाँच और छः में से सबसे बड़ा कौन है। अब चिन्ह क्या लगाएंगे हम, घटा के कि प्लस के, ये अभी नहीं पता है आपको। यहाँ पर ध्यान दीजिए पाँच और छः में से सबसे बड़ा कौन है, तो बड़ा है छः, और छः के आगे क्या है, घटाव का चिन्ह है, तो ये वाला चिन्ह हम यहाँ पर लगा देंगे, तो ये आपका बन गया, ठीक है। तो चलिए अब सातवां एग्जाम्पल लेते हैं। यहाँ पर सातवां एग्जाम्पल है minus five plus minus six. यहाँ पर ध्यान दीजिए, अब जैसे है पहले उसको इस तरह से लिख लीजिए और प्लस और minus जैसे ही आपस में जुड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, minus. यहाँ पर छः लिख दीजिए, तो minus और minus जी हाँ साथियों प्लस, तो अब छः और पाँच को जोड़ दीजिए तो कितना हो जाएगा, ग्यारह। अब यहाँ पर देखिए ये पाँच और छः में से सबसे बड़ा कौन है, तो छः है। छः के आगे क्या है, घटाव का चिन्ह है, तो ये जो घटाव का चिन्ह है यहाँ पर हम लगा देंगे, तो ये minus ग्यारह आंसर हो जाएगा। तो गाइज आपको समझ में आ रहा है ना, ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। तो चलिए आठवां एग्जाम्पल लेते हैं। यहाँ पर देखिए सवाल है minus five minus minus six. अब इसको कैसे हल करना है, तो बस जैसा वैसा पहले लिख दीजिए, फिर यहाँ पर minus और minus जैसे ही जुड़ेगा कितना हो जाएगा, क्या हो जाएगा भाई, तो minus और minus हमारा हो जाता है प्लस, और यहाँ पर ये सिक्स लिखा जाएगा। अब यहाँ पर minus और प्लस क्या हो जाएगा, minus. तो भाई साहब पाँच और छः में छः में से पाँच के कितना बच जाएगा, एक।
तो भाई साहब अब ध्यान दीजिए, यहाँ पर चिन्ह आपको क्या लगाना है इसके आगे, जो संख्या बड़ा होगा। तो छः और पाँच में सबसे बड़ा छः आपको दिख रहा है, छः के आगे क्या है, प्लस है, तो प्लस हम लिख भी सकते हैं नहीं भी लिख सकते हैं। तो ये आपका एक आंसर हो गया, ठीक है। तो गाइज इस तरह से आप बना सकते हैं। आठवां एग्जाम्पल तो हो गया, चलिए अब देख ही लेते हैं नवा। आपके सामने नवा ये रहा, plus five minus plus six. अब आपको क्या करना है, ये जैसा है पहले उसको लिख दीजिए। minus और प्लस क्या होता है, minus, मैं बार बार आपको बता रहा हूँ। और ये जो है सिक्स यहाँ पर लिख दीजिए। अब minus और प्लस कितना होता है, minus. तो गाइज पाँच में से छः घटाइए कितना बच जाएगा, जी हाँ साथियों एक, यानी छः में से पाँच घटाइए एक बचेगा, चाहे पाँच में से छः घटाइए एक बचेगा। लेकिन यहाँ पर घटाव का चिन्ह लगेगा, क्यों? क्योंकि पाँच और छः में से सबसे बड़ा कौन है, छः है। छः के आगे क्या है, घटाव का चिन्ह है, तो घटाव का चिन्ह है तो आप लगा सकते हैं घटाव का चिन्ह। तो गाइज आपको समझ में आ रहा है ना। चलिए लास्ट उदाहरण ले ही लेते हैं और समझ लेते हैं। यहाँ पर ध्यान दीजिए, प्लस फाइव है, प्लस फिर प्लस सिक्स है। अब इसको कैसे करना है, सब देखिए क्या है, प्लस है, तो यहाँ पर सबसे प्लस लिख देंगे सबसे पहले, और ये प्लस ये प्लस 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 जुड़ेंगे तो प्लस ही होता है, और ये छः यहाँ पर जोड़ देंगे तो ये छः हो गया, और छः प्लस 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 होता है तो छः पाँच कितना हो जाएगा, ग्यारह। आप चाहें तो यहाँ पर लिख सकते हैं प्लस, और नहीं भी लिखेंगे प्लस तो कोई दिक्कत नहीं है। तो गाइज आज के इस वीडियो में मैं जो भी आपको बताया हूँ, आशा करता हूँ आपको आ गया होगा। अगर आ गया होगा तो यार इस वीडियो के लिए लाइक कर दीजिएगा, बस वही काफ़ी है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।